तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो भी फोर्थ सेमेस्टर यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए महासंग्राम होने वाली है। जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा कल परसों फिर आने वाले दिनों में है और वो बीए फोर्थ यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर के और उनका सब्जेक्ट हिंदी है और प्रश्न पत्र का नाम है हिंदी अनुवाद। तो इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन हम आपको बताने वाले हैं। तो जिन जिन यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं लिखित होने वाली यानी क्वेश्चन आएंगे उसका उत्तर लिखना होगा, उन सभी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं और मैं गारंटी फिर से दे रहा हूँ कि यदि आप पूरा वीडियो देख लेते हैं और जो जो मैं क्वेश्चन बता देता हूँ अगर इनको तैयार कर लेते हैं तो माइक लाल कोई पैदा नहीं जो आपको परीक्षा में फेल कर सके, ठीक है। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखेंगे। बहुत सारे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किए हैं और उसके उत्तर भी इंक्लूड किए हैं, मतलब कि प्रश्न है और उसके उत्तर भी हैं और साथ साथ में पीडीएफ भी है। तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अब आपको कोई अन्य वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, बी यूजी यानी कि फोर्थ सेमेस्टर है, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा, फोर्थ सेमेस्टर लिखा, प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, ठीक है, ऊपर यूजी। उसके बाद आपका जो वर्ष है, इसी वर्ष का पहले तो हम आपको एक मॉडल पेपर प्रस्तुत कर रहे हैं, मॉडल पेपर दिखा रहे हैं दो हज़ार चौबीस में जो मॉडल पेपर आ रहा है किस प्रकार का आ रहा है, किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हिंदी में, ठीक है, बी फोर्थ सेमेस्टर में वो दिखाएंगे, फिर हम क्वेश्चन आंसर की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए, सब्जेक्ट हिंदी है, प्रश्न पत्र का नाम हिंदी अनुवाद लिखा ही है, ठीक है। और समय आप लोगों को कुछ यूनिवर्सिटी में तीन घंटे का मिलता है, कुछ में दो का मिलता है, तो ये डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी पे, तो इस पर फोकस मत करिए टाइम पे, टाइम हो सकता है ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में दो ही घंटे का मिल रहा है, ठीक है। पचहत्तर का पूर्णांक होता है, आप सभी को मालूम ही है। सबसे पहले अतिरिक्त उत्तरी क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पर पूरी दिशा निर्देश भी दी गई है भैया कितने क्वेश्चन करना है, वो भी किस कितने शब्दों में उसका उत्तर लिखना है और कितने नंबर उसके लिए नंबर मतलब कितने नंबर दिए जाएंगे प्रति प्रश्न का उत्तर देने पे, ये भी पूरी दिशा निर्देश लिखी होती है। तो इसको आपको जरूर से जरूर पढ़ लेना है, इसी के हिसाब से आपको उत्तर देना है, क्योंकि जो हमारे ब्रिलियंट यानी स्मार्ट स्टूडेंट होते हैं वो इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं उनको जरूर पढ़ते हैं, क्योंकि वो इसी हिसाब से उत्तर देते हैं, ठीक है। चलिए आते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है कि अनुवाद का अर्थ स्पष्ट कीजिए, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अनुवाद को इंग्लिश में ट्रांसलेशन बोलते हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट फंसेगा, नोट कर लीजिए, ठीक है। हम मॉडल पेपर आपको फिलेक्ट करा देना है कि इस मॉडल पेपर से कौन से कौन से क्वेश्चन बार बार परीक्षा में पूछे गए, इस बार भी आएंगे, उनको फिलेक्ट करा देना है, फिर हम क्वेश्चन आंसर की ओर बढ़ें, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि लिपांतरण किसे कहते हैं, नोट कर लीजिए, भी हमेशा पूछा जाने वाला क्वेश्चन, नोट करिए, तुरंत तुरंत नोट करिए। अगला क्वेश्चन है कि विधि अनुवाद किसे कहते हैं, बहुत कम आता है तो आपकी इच्छा तो तैयार कर अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि संकेत प्रणाली से क्या आशा है, ये भी क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। हमारा मकसद यही है कि जो प्रश्न आने की उम्मीद है, जो बार बार पूछे जा रहे हैं, उन्हीं को आपको बताना, फालतू के क्वेश्चन इधर उधर के मत बताना ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो सके, क्योंकि हम इधर उधर के क्वेश्चन बताएंगे जिनकी कम संभावना आने की, तो उन अगर आप उनको तैयार करने बैठेंगे तो समय ज़्यादा हो जाएगा और परीक्षाएँ आपकी लगी हैं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन की पारिभाषिक शब्द का अर्थ बताइए। तो पारिभाषिक शब्द हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, इसको तुरंत नोट करिए, प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेगा, हंड्रेड परसेंट नोट कर लीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको अतिलघु उत्तर देखने को मिलेंगे। कुछ यूनिवर्सिटी में पांच ही क्वेश्चन आते हैं अतिलघु उत्तरी में, कुछ यूनिवर्सिटी में दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपकी परीक्षा जो लगी है उसमें हो सकता है दस प्रश्न आए अतिलघु उत्तरी के, लेकिन वो मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आपके लिए कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, कौन कौन से बार बार पूछे जा रहे हैं, कौन कौन से आने की संभावना है, ठीक है। तो दस आएंगे, ये उम्मीद पूरी है। जैसे कि R M L U Awadh university में दस क्वेश्चन आएंगे पक्का अतिलघु उत्तरी में, ठीक है।
अब आ गए हम खंडबा की ओर। अब खंडबा में आपको लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई भैया कितने क्वेश्चन करना है और कितने शब्दों में उसका उत्तर देना है, ये पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है, पढ़ लीजिएगा तब उसका उत्तर देने का प्रयास करिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं लघु उत्तरीय के पहले प्रश्न की ओर। पहला क्वेश्चन तुरंत नोट करिए, लिखा कि अनुवाद का महत्व अपने शब्दों में लिखिए, यानी कि जो ट्रांसलेशन होता है इसका महत्व क्या है, नोट करिए। हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन। अभी इन सभी का उत्तर मैं आप लोगों के समस्त पेश करूंगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। पहले क्वेश्चन तो जान लीजिए कौन कौन से आएंगे, क्योंकि क्वेश्चन तो लाख हज़ारों हैं, दो चार सौ क्वेश्चन है। अगर आप बुक या फ्रीज उठाकर बैठेंगे तो उसमें आपको कम से कम पाँच सौ, छः सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ क्वेश्चन ऐसे ही मिलेंगे। लेकिन क्या आप तीन चार सौ क्वेश्चन का उत्तर तैयार कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो आपको हम वही बताने का प्रयास कर रहे हैं जो सटीक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में बैठने वाले आने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि पिछले छः सात सालों का एक्सपीरियंस है, पता तो है ही कौन कौन से क्वेश्चन बार बार आ रहे हैं, क्योंकि हर वर्ष का मॉडल पेपर हम देखते हैं और हर वर्ष का एनालिसिस करते हैं, उसी हिसाब से आपको हम देते हैं जानकारी। अगला है क्वेश्चन कि बैंकिंग अनुवाद से आप क्या समझते हैं, हमेशा नहीं पूछा जाता, तो आप सभी के लिए सिक्सटी परसेंट उम्मीद है फंसने की, बाकी चालीस परसेंट नहीं है, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगला है कि थिसॉरस के उपयोग पर अपने विचार स्पष्ट कीजिए। तो प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार आपको मतलब कि ये कह रहे जो थिसारस हैं इनके उपयोग जो इन्होंने जिस प्रकार से अनुवाद को यूज किया है उसके बारे में आप अपने विचार स्पष्ट कीजिए। तो ये इग्नोर कर दीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं आएगा नहीं। अब आगे आएंगे हम खंडशा की ओर। यहाँ पर आपको विस्तृत उत्तर यानी कि दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इसमें आपको पूरी दिशा निर्देश इसमें भी दी गई है भैया कि कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उसका आंसर लिखना है, और भाई उसके बाद एक मिनट एक मिनट के लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, पूरी जानकारी यहाँ पर लिखिए तो आपको पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है दीर्घ उत्तरीय का कि अनुवाद का अर्थ स्पष्ट करते हुए रोजगार के क्षेत्र में अनुवाद की संभावनाओं का विस्तार से वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि ट्रांसलेशन का मतलब बताइए, अर्थ बताइए। उसके बाद अगर आप ट्रांसलेशन का कोर्स करते हैं या फिर ट्रांसलेशन में एक्सपर्ट हो जाते हैं तो आपको रोजगार मिल सकता है, नौकरी मिल सकती है, उसकी संभावनाएं हैं, तो उसके बारे में लिखिए। तो बिल्कुल अगर आपको मल्टी लैंग्वेज के नॉलेज रहेगी, यानी कि मल्टी जो लैंग्वेज होती है हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, फारसी, तमिल, इंग्लिश, इसी तरह जो मल्टी लैंग्वेज होती है, अगर आपको इनके बारे में सभी के बारे में जानकारी होगी तो आपको तुरंत के तुरंत नौकरी मिल जाएगी। क्योंकि बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऑफिस है जहाँ पर मल्टी लैंग्वेज जो ऑपरेटर रहता है उसकी आवश्यकता रहती है, ठीक है। तो आप वहाँ पर आसानी से आपका ज्वाइनिंग हो सकता है, लेकिन आपको मल्टी लैंग्वेज की नॉलेज रहेगी। विभिन्न विभिन्न अलग अलग क्षेत्र है जहाँ पर इसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है। डिटेल में आपको हमारे प्रश्न उत्तर में मिल जाएगा फ्रीज में, जो कि अभी आपको हम प्रस्तुत करेंगे उसमें मिल जाएगा डिटेल में कि आप लोग कैसे रोजगार पा सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि बहुभाषिक समाज में अनुवाद विषय पर सार गर्भित निबंध लिखिए। तो ये उम्मीद कम है आने की, लेकिन आपकी इच्छा है तो तैयार कर सकते हैं उसका उत्तर, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। इन सभी का उत्तर मैंने तैयार किया जो कि अभी आपको मिलेगा। अगला कि अनुवाद का पुनरीक्षण से आप क्या समझते हैं, अपने विचार प्रस्तुत कीजिए। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनुवाद का पुनरीक्षण फिर क्वेश्चन एक जरूर आता है, तो इसको नोट कर लीजिए। अगला भी क्वेश्चन, अनुवाद सैद्धांतिकी, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका, तो नब्बे प्रतिशत उम्मीद है इस प्रश्न के आने की, और इसकी भी नब्बे प्रतिशत उम्मीद है आने की। दस परसेंट कुछ नहीं कहा जा सकता, बाकी नब्बे प्रतिशत उम्मीद है आने की, ठीक है। अगला है कि अंग्रेजी हिंदी अनुवाद की विभिन्न समस्याएँ कौन सी हैं, वर्णन कीजिए। यानी कि अगर आप किसी चीज़ को, किसी शब्द को हिंदी से, हिंदी का शब्द उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो समस्याएँ आती हैं, या फिर हिंदी का शब्द उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो समस्या आएंगी। तो ये जो विभिन्न समस्याएँ आती हैं हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेट करने में, उनके बारे में आपको वर्णन करना है, उनकी समस्याएँ बताना है, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो इसका उत्तर लिखना बेशक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये रहा पूरा का पूरा model paper, question paper BA fourth semester Hindi का। तो कुछ इसी प्रकार का मॉडल पेपर आपके सामने प्रस्तुत होगा कल परसों जब भी परीक्षा होगी, और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी आएंगे। आप लोग खुद ही बोलेंगे कि सर आपने जो बताया था क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो ये रहा मॉडल पेपर। अब हम आपको ले चलते हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर, जहां पर इन प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे, और इन प्रश्नों के उत्तर के अलावा अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर वहां पर आपको मिलेंगे। तो चलिए हम चलते हैं पीडीएफ की ओर, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, अब फाइनली हम आ चुके हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर, जो कि बी ए फोर्थ सेमेस्टर हिंदी की है। उस मॉडल पेपर में जो अभी आपको मैं दिखा रहा था, ठीक है, उसमें जितने भी क्वेश्चन थे उस सभी प्रश्नों का उत्तर लगभग लगभग इस महासंग्राम पीडीएफ में मिल जाएगा। हो सकता है एक आध दो क्वेश्चन का ना मिले, उसकी टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, और बाकी सभी का मिलेगा और अन्य भी प्रश्न हैं उसके उत्तर मिलेंगे। और ये खास बात इसकी इस वीडियो की ये है कि इसमें मैंने खुद अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से पिछले मॉडल पेपर को एनालिसिस करके और इस बार के मॉडल पेपर को एनालिसिस करके उस हिसाब से मैंने इस वीडियो में क्वेश्चन रखे हैं और प्लस उसका उत्तर मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेंगे, ध्यान से सुनते रहिएगा। ये देखिए मॉडल पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था कि मशीनी अनुवाद आ, क्या है, मशीनी अनुवाद के बारे में बताइए। तो ध्यान से सुनेंगे मशीनी अनुवाद के बारे में। मशीनी अनुवाद का मतलब सिंपल से यही होगा जैसे कि आप लोग कॉपी पेन लेकर किसी चीज़ को हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट करेंगे और फिर चीज़ को अगर आप इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है, कोई चीज़ ट्रांसलेट करेंगे, ठीक है, तो वो हो गई मशीनरी, ठीक है। ऑनलाइन अगर आप किसी हिंदी से इंग्लिश को ट्रांसलेट कर रहे हैं, फिर हिंदी से इंग्लिश को कोई शब्द को ट्रांसलेट कर रहे हैं, तो वो हो गई मशीनी अनुवाद, ठीक है। तो मशीनी अनुवाद का अर्थ है मशीन या कंप्यूटर प्रणाली के माध्यम से एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करना। सिंपल सा परिभाषा लिख दीजिएगा कि मशीन या कंप्यूटर प्रणाली के माध्यम से एक भाषा से दूसरी भाषा को अनुवाद करना यानी कि ट्रांसलेट करना ही मशीनी अनुवाद है, ठीक है। सिंपल सा परिभाषा। उत्तर लिखेंगे कि अनुवाद, अगला पॉइंट है कि अनुवाद की तीन प्रक्रियाएं सर्वस्वीकृत हैं। पहला है विश्लेषण, दूसरा है अंतरण और तीसरा है पुनर्गठन। मशीनी अनुवाद में ये तीनों प्रक्रियाएं कंप्यूटर द्वारा संपन्न होती हैं, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। बहुत ही सिंपल सा उत्तर है, आप लोग को तो इतना याद ही हो जाएगा ना कि भैया मशीनी अनुवाद का सिंपल सा अर्थ लिखेंगे, मशीन या कंप्यूटर प्रणाली के माध्यम से एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करने का प्रोसेस अनुवाद कहलाता है, मशीनी अनुवाद कहलाता है। सिंपल सा उत्तर। अगला क्वेश्चन कि अनुवाद में रोजगार की संभावना है। अभी देखिए मॉडल पेपर में क्वेश्चन था कि नहीं, अभी दीर्घ उत्तर में था कि नहीं कि अगर आपके पास अनुवाद का जानकारी है फिर अनुवाद में रोजगार की नौकरी की क्या संभावना है, देखिए उसी का उत्तर है। देखिए तो इसका उत्तर लिखेंगे कि मंत्रालय के अतिरिक्त विभिन्न सार्वजनिक क्षेत्रों के उपक्रमों और राज्य सरकारों और कार्यालयों, विभिन्न न्यायालयों और प्राधिकरणों आदि में भी अनुवादकों के पदों की आवश्यकता होती है। मतलब कि जो अनुवादक होते हैं जिनको बहुत सारी लैंग्वेजों के बारे में जानकारी होती, भाई वो लैंग्वेज किसी न किसी ट्रेनिंग माध्यम से या फिर कहीं कोर्स करके वो सीखते हैं बहुत सारी लैंग्वेजों का, और अगर वो बहुत सारी लैंग्वेजों को उनको नॉलेज रहेगा तो मंत्रालय में भी उनको वैकेंसी में, वैकेंसी के रूप में उनका चयन किया जा सकता है। प्लस राज्य सरकार के बहुत सारे कार्यालय ऑफिस है उसमें भी चयन हो सकता है। वैकेंसियाँ निकला करती हैं, जैसे कि आर्मी की, पुलिस की, F S C G D की, रेलवे की, बैंकिंग की, इसी तरह जैसे नौकरी निकलती रहती वैसे ही आ, अनुवाद यानी ट्रांसलेशन के जो ट्रांसलेटर होते हैं उनकी भी वैकेंसियाँ निकला करती हैं। तो आप इन पदों पे अपना फॉर्म अप्लाई चयन कर मतलब कि अप्लाई कर सकते हैं। सरकारी कार्यालयों में ज़रूरत पड़ती है तब न्यायालयों में यानी कि जो कोर्ट होते हैं, हाई कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, इसमें सब में ज़रूरत पड़ती है। और इन सभी चीज़ों में विभिन्न तरीके के जो न्यायालय हैं या फिर विभिन्न तरीके के जो ऑफिस हैं, कार्यालय हैं, इनमें ज़रूरत पड़ती है। तो वहाँ पर आप लोग अपना अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। अनुवादक, ठीक है, अनुवादकों को सॉरी अनुवादकों के पदों की आवश्यकता होती है। इसके अलावा लोकसभा, राज्यसभा, सचिवालय में संपादन व अनुवाद सेवा में अनुवादकों के पद पर भारतीय, ठीक है, भर्तियाँ की जाती हैं। मतलब कि सिर्फ और सिर्फ इसमें ही नहीं, लोकसभा, राज्यसभा और सचिवालयों में भी अनुवादक यानी कि ट्रांसलेटर, अनुवादक की ज़रूरत पड़ती है और उस पर भी बहुत सारे पद निकलते हैं, ठीक है, बहुत सारी भर्तियाँ निकलती हैं जिस पे आप अपना चयन यानी कि अपना फॉर्म अप्लाई करके अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके अपना पद ले सकते हैं। तो बहुत सारी संभावनाएं हैं इन सभी क्षेत्रों में हैं, जो कि मैंने आपको बता ही दिया यहाँ पर कौन कौन से क्षेत्र हैं, राज्यसभा, लोकसभा, सचिवालय, कार्यालय, सरकारी कार्यालय, ठीक है, न्यायालय, इन सभी में। सिंपल सा प्रश्न है, उसका उत्तर भी सिंपल सा है। अगला प्रश्न है भैया कि अनुवाद प्रक्रिया क्या है। तो अनुवाद प्रक्रिया के बारे में जानते हैं। तो अनुवाद जैसा कि जीनोमिक्स से संबंधित है, वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से मैसेंजर आर ए एन में इनकोड की गई जानकारी प्रोटीन संश्लेषण के द्वारा अमीनो एसिड को जोड़ने का निर्देश देती है, ठीक है, ठीक है। उसी तरह अनुवाद भी एक प्रकार की प्रोसेस होता है जिसके माध्यम से एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज को ट्रांसलेट किया जाता है, ठीक है। तो बेसिक सा प्रक्रिया, अनुवाद प्रक्रिया क्या है। तो अनुवाद प्रक्रिया का मतलब यही हुआ, ठीक है, जब कोई आप मान लीजिए एप्पल लिखते हैं, ठीक है, एप्पल लिखने के बाद अगर उसका आप मान लीजिए एप्पल का अर्थ आपको हिंदी में नहीं मालूम, तो एप्पल का मतलब आप लोग सेब जानते ही, तो आप इंग्लिश में लिखेंगे एप्पल, उसके बाद बीच में एक प्रोसेस होता है, इसको बोला जाता है प्रक्रिया, प्रक्रिया, उसके बाद उत्तर लिख कर मतलब कि इसका ट्रांसलेट लिख कर आएगा सेब, ठीक है। तो उस प्रक्रिया को अनुवाद प्रक्रिया बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। इसी तरह आप लोग चाहे मैनुअली अनुवाद ले सकते हैं, चाहे मशीनरी अनुवाद ले सकते हैं, ठीक है। तो दोनों प्रक्रिया होती हैं। कोई जैसे कि आपको हिंदी बोल रहा तो आप लोग, आप जैसे कि उसको मान लीजिए हिंदी समझ में आती है, ठीक है, और आपको इंग्लिश में समझ में आती है, तो वहाँ पर एक अगर कोई इंसान है जिसको सब चीज़ लैंग्वेजों को मालूम जानकारी है, ठीक है, तो वो आप जो हिंदी में बोलेंगे तो वो अगले बंदों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके देगा, और जो अगला बंदा इंग्लिश में बोलेगा वो, वो बीच वाला जो बंदा है वो आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके देगा कि हाँ भैया आप ये चीज़ हिंदी में बोल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं इसका उत्तर। अगला प्रश्न है कि अनुवाद कितने प्रकार के होते हैं, तो जान लीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अनुवाद के प्रकारों का विभाजन दो तरह से किया जा सकता है, पहला अनुवाद की विषय वस्तु के आधार पर और दूसरा उसकी प्रक्रिया के आधार पर। उदाहरण के लिए विषय वस्तु के आधार पर साहित्य अनुवाद, कार्यालय हिंदी कार्यालय अनुवाद, विधिक अनुवाद, आशु अनुवाद और वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद, वाणिज्यिक अनुवाद। तो ये कुछ टाइप्स हैं, हालांकि मुख्य दो ही हैं, लेकिन इसके अंतर्गत सब प्रकार हैं, ठीक है, सब टाइप्स हैं जिनको यहाँ पर उल्लेखित किया गया है। तो आप इसी प्रकार इसका उत्तर लिख सकते हैं अनुवाद के प्रकार के बारे में। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अनुवाद की सीमाएँ क्या हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार, तो इसके बारे में जान लेते हैं। हालांकि अनुवाद की सीमाएँ तब प्रकट होती हैं जब भाषाओं, क्षेत्रों या सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक वातावरण के बीच विसंगतियाँ होती हैं। मतलब कि अनुवाद की जो सीमाएं हैं, जहाँ पर बहुत सारी भाषाएं या फिर बहुत बहुत सारे सामाजिक कंडीशन आते हैं, आर्थिक या राजनीतिक वातावरण के बीच कोई समस्या पैदा होती है, ठीक है, तब वहाँ पर संपूर्ण दस्तावेजीकरण के बाद ये सीमाएं गायब हो जाती हैं और ये यह निश्चित करती हैं कि अनुवादक को पाठ का सर्वोत्तम संस्करण प्राप्त होता है या नहीं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट नहीं उम्मीद है आने की, लेकिन कुछ परसेंट है उम्मीद आने की, तो आप मेरा माने तो इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपकी परीक्षा कल ही परसों लगी तो इसको इग्नोर कर दीजिएगा। अगला कि अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद में क्या समस्या आती है, ये बहुत प्रमुख प्रश्न है। देखिए भी दीर्घ उत्तर में ये प्रश्न था कि हिंदी से इंग्लिश या फिर हिंदी से इंग्लिश या इंग्लिश से हिंदी अनुवाद करने में क्या समस्याएं आती हैं, वो लिख कीजिए, उसी का उत्तर देख लीजिए आप लोगों के समस्त मॉडल पेपर जो क्वेश्चन पूछा गया था उसी का उत्तर है। तो उत्तर लिखेंगे कि क्या समस्या आती है, तो समस्या ये आती है कि अर्थ का अनर्थ तब ज़्यादा ही हो जाता है जब हाँ, जब हम सब, ठीक है, शब्दाह अनुवाद करना, कर देना चाहते हैं। मतलब कि अर्थ का अनर्थ जब होता है जब हम शब्दशः अनुवाद कर देना चाहते हैं। हर भाषा की अपनी एक खास प्रकृति होती है, इसलिए जिस भाषा में हम अनुवाद कर रहे होते हैं उसकी प्रकृति, उसके मिजाज का रक्षण आवश्यक होता है या फिर आवश्यक हो जाता है। शब्दः, ठीक है, शब्दशः अनुवाद एक खतरनाक बीमारी है क्योंकि एक भाषा के शब्द हूबहू दूसरी भाषा में अक्सर नहीं मिलते हैं, ये आप सभी को मालूम है अच्छे से। तो इस प्रकार की कुछ बेसिक समस्याएं थी जिनको आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि अनुवाद और संस्कृत में क्या संबंध है, यानी कि अनुवाद, ट्रांसलेशन और कल्चर में। तो अनुवाद सांस्कृतिक आदान प्रदान का माध्यम बनता है। अनुवाद सांस्कृतिक आदान प्रदान का माध्यम बनता है, सांस्कृतिक सेतु का काम करता है। इसलिए कहा गया है कि अनुवाद मूलतः सांस्कृतिक कर्म भी है। प्राचीन समय में यह आदान प्रदान होता रहा है कि भारतीय साहित्य, दर्शन व गणित आदि का अनुवाद चीनी, जापानी, सिंहली, जर्मन, फ्रांसीसी, अंग्रेजी आदि भाषाओं में होता रहा। यानी कि जो बहुत सारी भाषाएँ रही हैं, जैसे कि कुछ भाषाएँ रही हैं भारतीय साहित्य की, दर्शन, गणित आदि की, और कुछ चाइना की, जापानी, ये सब भाषाएँ थी, तो इन भाषाओं का अंग्रेजी में अनुवाद होता रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार अनुवाद और संस्कृत के बारे में बताएंगे। अनुवाद का मतलब होगा ट्रांसलेशन और संस्कृत, संस्कृत का मतलब होगा रीति रिवाज, यानी कि कल्चर जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में संबंध आप लिख देंगे, पढ़ लेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। अगला कि अनुवाद और भाषा क्या है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन, अनुवाद में कोश का महत्व बताइए, ठीक है। इसके बाद अगला है कि परिभाषा का, परिभाषा कोश का उपयोग बताइए, साहित्य कोश का उपयोग बताइए, परिभाषा शब्द के प्रकार बताइए, परिभाषा शब्द की विशेषता बताइए, मूल्यांकन किसे कहते हैं। इसी तरह के बहुत सारे इस मॉडल पेपर में क्वेश्चन, मतलब कि इस जो पीडीएफ है इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं और वो उसके सभी के उत्तर भी इसमें प्रस्तुत हैं, मतलब महत्वपूर्ण प्रश्न तो हैं ही, उसके साथ उसका उत्तर भी प्रस्तुत है। तो ये पूरी पूरी पीडीएफ हम आपको देने वाले हैं, तो आप लोग इसको प्राप्त करके अपने एग्जाम की तैयारी जब भी आपके साथ आपको समय मिले तब आप लोग कर सकते हैं। और ये पूरी की पूरी पीडीएफ, इसमें से जो बेसिक क्वेश्चन थे मॉडल पेपर में मैंने बताए हैं उनको तो आप ज़रूर तैयार कर लेंगे, और बाकी के अगर आपके पास समय है तो इस पे पीडीएफ पे जो महासंग्राम पीडीएफ है इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, इनमें जो उत्तर दिए गए हैं उन पे आप लोग अपना फोकस जमा सकते हैं, मतलब तैयारी कर सकते हैं। और ये पूरी पूरी पीडीएफ जो है आपको हमारे WhatsApp Group में मिलेगी। WhatsApp Group का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। WhatsApp Group जैसे आप ज्वाइन होंगे उसके बाद आप हमें पर्सनल मैसेज करेंगे, एडमिन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि भाई हमने इस पे लॉक लगा रखा है कि सभी को लोग भाई फालतू के मैसेज भेजा करते हैं, ठीक है, इसलिए हमने इसको ओनली एडमिन सेंड कर रखा है, तो सिर्फ हम ही सेंड कर सकते हैं और कोई ग्रुप पे मैसेज नहीं डाल सकता। लेकिन आप ज्वाइन होने के बाद आप हमें एक ऑप्शन दिखेगा एडमिन पे, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा नंबर तो हो जाएगा, तो उस पर मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें ba 4th semester hindi की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको तुरंत तुरंत सेंड कर देंगे, तो आप तैयारी कर लीजिएगा। बाकी ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो में या फिर क्लास में अगर कोई भी गलती लगी हो या फिर बाई the way मुझसे हो गई तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, क्योंकि भाई वीडियो बनाने में समय लगता है, तैयार करने में समय लगता है, कुछ वर्ड इतने टाइम बोलने में एक दो आगे पीछे या फिर बाय मिस्टेक हो जाते हैं, तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। ये सबसे होता है क्योंकि आप भी जाते हैं परीक्षा देने तो सभी प्रश्नों का उत्तर सही से लिख कर नहीं आते, या फिर कोई भी टीचर ऐसा नहीं है दुनिया में जो सभी चीज़ें आप लोगों को परफेक्ट बता दा, उससे गलती ना हो। तो अगर गलती ना हो तो सभी अपने आप में एक महान राजा, सब लोग प्रधानमंत्री बनने का प्रयास करने लगे कि हम ही दुनिया में सबसे हाई लेवल पे हैं। तो ये छोटी छोटी बातों पे ध्यान न देकर अपनी पढ़ाई पे ध्यान देना है, ठीक है। और त्रुटियाँ तो सबसे होती हैं, चाहे आप हो चाहे हम, बाकी आपकी इच्छा है। अच्छी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।